नमस्कार दोस्तों, Edusat के नेटवर्क में आपका स्वागत है। हमारे आज के व्याख्यान का विषय है e-Kosh यानी कि इलेक्ट्रॉनिक कोश। और इस व्याख्यान के लिए, इस कार्यक्रम के लिए हमारे साथ जुड़े हैं हमारे subject expert doctor Harish Kumar Sethi. ये असिस्टेंट प्रोफेसर हैं school of translation studies and training, Indira Gandhi national open university, New Delhi. तो इसी के साथ मैं सर का स्वागत करना चाहूँगी। सर, आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया सर।
धन्यवाद। आ, आज के हमारे व्याख्यान का विषय है e-Kosh यानी इलेक्ट्रॉनिक कोश। आ, आज का हम ये कह सकते हैं कि समय इलेक्ट्रॉनिक का युग है, सूचना प्रौद्योगिकी का युग है। सूचना प्रौद्योगिकी के आज के युग में जो है कंप्यूटर उसका मुख्य उपकरण है, साधन है और कंप्यूटर के अलावा अन्य दूरसंचार प्रौद्योगिकियां आदि भी जो है इसमें अपना सक्रिय योगदान दे रही हैं। इस योगदान का यह नतीजा हुआ है कि आज हमें e governance, e panchayat, e marketing, e retailing, e filing, e payment, e accessibility, e skill, e ज्ञान, ई शिक्षण या ई स्वास्थ्य जैसी संकल्पनाएं भी हमारे सामने आ रही हैं। इसी तरह की एक और संकल्पना जो उभर कर आ रही है वो है e-Kosh की। e-Kosh हम ये कहेंगे इलेक्ट्रॉनिक कोश। इलेक्ट्रॉनिक कोश में कोश जमा में इलेक्ट्रॉनिक, अर्थात वो कोश जो इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से हमें उपलब्ध हो रहा है। तो ई जो है शब्द एब्रीवेशन है हमारे लिए इलेक्ट्रॉनिक की। सूचना प्रौद्योगिकी के कारण ही हम देखते हैं कि भाषा और अनुवाद ये दो प्रमुख क्षेत्र हैं जिनमें कंप्यूटर का जो है दखल पूरी तरह से शुरू हो चुका है और ये तभी सार्थक हो पाते हैं जब उसमें इलेक्ट्रॉनिक कोश जो है अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाएं। कंप्यूटर असिस्टेड ट्रांसलेशन यानी कैट शब्द जो है हम इस्तेमाल में जो लाते हैं वह e-Kosh के बिना बिल्कुल भी संभव नहीं हो पाता है। कंप्यूटर कोश जैसी संकल्पनाओं के कारण और भाषा और अनुवाद से जुड़ जाने की वजह से आज भाषा के संदर्भ में हम देखते हैं भाषा प्रौद्योगिकी, भाषा प्रबंधन प्रौद्योगिकी जैसे शब्द भी चल रहे हैं।
जहाँ ये शब्द चल रहे हैं, इस इन क्षेत्रों में कार्य हो रहा है, शोध और अनुसंधान हो रहे हैं, वहीं साथ ही ये भी देखा जा रहा है कि बाज़ार जो है किसी भी उत्पाद की मांग को ध्यान में रखते हुए चलता है। यदि बाज़ार में किसी भी उत्पाद को लेकर उसकी मांग बनी हुई है तो उस दिशा में शोध और अनुसंधान जैसे जो है स्थितियाँ भी बनेंगी और उनमें तीव्रता भी आएगी। हम ये कह सकते हैं कि भाषा का क्षेत्र जहाँ बिल्कुल इससे छूटा नहीं है, वहीं कोश भी अपनी अनिवार्य स्थिति बना रहा है। और यही कारण है कि कंप्यूटर के ज़रिए जो है भाषा संबंधी कामों को पूरा करने के लिए कोश के प्रकार्यों पर भी नया चिंतन और प्रयास शुरू हुए हैं, जिसका नतीजा ये हुआ है कि कोशों के स्वरूप में भी अब आमूलचूल परिवर्तन आने लगा है। कंप्यूटर के बढ़ते उपयोग से कंप्यूटरीकृत कोशों की मांग बढ़ गई है। आज कई प्रकार के इलेक्ट्रॉनिक कोश उपलब्ध हैं, इलेक्ट्रॉनिकी की भाषा में जिन्हें हम e-Kosh कहते हैं। हमारे आज के व्याख्यान में हम e-Kosh पर ही चर्चा करेंगे और इसके विभिन्न पक्षों को एक तरह से हम ये कह सकते हैं कि आज की चर्चा में शामिल करेंगे। ये पक्ष जो है, e-Kosh का अर्थ क्या है, उसका स्वरूप क्या है और इसके साथ ही ऑफलाइन ऑनलाइन कोश क्या हैं, इनके प्रमुख लक्षण क्या हैं, इलेक्ट्रॉनिक कोशों के उनका महत्व और इसके साथ ही मुद्रित और इलेक्ट्रॉनिक कोशों के बीच में जो अंतर है उन अंतर के आलोक में भी हम अपनी चर्चा को आगे बढ़ाएंगे। वहीं ये भी बात करेंगे कि शब्द सूचियां तैयार करते समय कंप्यूटर को किस तरह की अतिरिक्त जानकारियां भी देनी होती हैं कोश के संदर्भ में। इन सभी पक्षों पर बात करने के बाद हम Hindi ऑनलाइन कोश के व्यापक परिदृश्य पर भी नज़र दौड़ाएंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इसके अर्थ और स्वरूप को लेकर। इलेक्ट्रॉनिक कोश शब्द जब हम इस्तेमाल में लाते हैं तो हमें कई शब्द जो है उसके लिए सुनने को मिलते हैं, जैसे कंप्यूटर आधारित कोश, कंप्यूटर कोश, इलेक्ट्रॉनिक कोश, डिजिटल कोश, अंकीय कोश आदि। भले ये शब्द को कितने भी हों, लेकिन इन सभी नामों के मूल में हम देखते हैं कि कोश की कंप्यूटर पर उपलब्धता होनी चाहिए। वास्तव में हम देखें तो e-Kosh के जो है दो अर्थ संदर्भ बनते हैं, सीमित और व्यापक अर्थ संदर्भ। जब हम कंप्यूटर कोश को सीमित संदर्भ में देखते हैं तो उसका ये अर्थ होता है कि कंप्यूटर कोश जो है ज्ञान के एक विषय क्षेत्र के रूप में कंप्यूटर विज्ञान और कंप्यूटर प्रौद्योगिकी से संबंधित जो शब्द हैं उनका कोश है। इस तरह का कोश जो है कंप्यूटर उपयोग संबंधी शब्दों का संग्रह होता है, संकलन होता है।
इस कोश में कंप्यूटर प्रौद्योगिकी से संबंधित तकनीकी जानकारी के शब्दों के पर्याय अथवा प्रयोगगत परिभाषाओं आदि को शामिल किया जाता है। वहीं इन कोशों में ये भी एक विशेषता रहती है कि ये तकनीकी शब्दों के इनमें संक्षिप्ताक्षर भी मिलते हैं, यानी एब्रीवेशंस भी मिलती हैं, और उन संक्षिप्ताक्षरों के पूरे रूपों को भी कंप्यूटर कोश में स्थान दिया जाता है। जैसे आप स्क्रीन पे देख ही रहे हैं कि वहाँ अगर एडीपी लिखा हुआ है तो इसका अर्थ ये हुआ कि ऑटोमेटिक डाटा प्रोसेस, और रेस शब्द जो बता रहा है वो है रैंडम एक्सेस कंप्यूटर इक्विपमेंट। इसी तरह का और हम उदाहरण देखें तो वैज्ञानिक तथा तकनीकी शब्दावली आयोग ने कंप्यूटर विज्ञान की मूलभूत शब्दावली तैयार की हुई है, जिसमें हमें कई पारिभाषिक शब्द और उनके Hindi पर्याय मिलते हैं। उदाहरण के तौर पे हम चर्चा करेंगे जैसे analogue, signal, binary, operation code, COBOL language, memory workspace, static RAM, troubleshoot आदि। जो कंप्यूटर कोश होता है वो हम देखें तो विज्ञान, जो कंप्यूटर विज्ञान है उसका अध्ययन करने वाले अध्येताओं के लिए विशेष तौर पर उपयोगी है। इसके अलावा कंप्यूटर तकनीक विदों के लिए भी ये कोश लाभदायक रहता है। लेकिन भाषा के शब्दों के अर्थ आदि तलाशने वाले कोश प्रयोक्ताओं, मशीनी अनुवाद करना या इसी तरह के भाषा संबंधी अन्य जो कार्य करना है उनके संदर्भ में ये कंप्यूटर कोश जो है सार्थक सिद्ध नहीं होता है। अब हम दूसरे व्यापक संदर्भ में भी अगर देखें तो हम ये कह सकते हैं कि इलेक्ट्रॉनिक या डिजिटीकृत रूप में शब्दों का वह संग्रह इलेक्ट्रॉनिक कोश या कंप्यूटर कोश होता है जिसमें एक भाषा के शब्दों का उसी भाषा में या फिर अन्य भाषा भाषाओं में उनके प्रचलित एवं शुद्ध रूप, व्युत्पत्ति, अर्थ, व्याकरणिक जानकारी, उच्चारण, पर्याय, विलोम आदि संबंधी जानकारी क्रमबद्ध रूप में व्यवस्थित होती है। ये जो सामग्री होती है इन्हें कंप्यूटर कोश के संदर्भ में हम कंप्यूटर लेक्सिकॉन या कंप्यूटर शब्दावली कहते हैं। और देखा जाए तो कंप्यूटर कोश जो है डिजिटल डिजिटीकृत पाठों के अलावा ध्वनि, चित्र, चलचित्र आदि विभिन्न प्रकार की सामग्रियों से भी संपन्न होती है और इनका हम उपयोग कर सकते हैं। डिजिटल रूप में उपलब्ध होने के कारण ही इस तरह के कोश इलेक्ट्रॉनिक कोश कहलाते हैं। इलेक्ट्रॉनिक कोश ही वास्तव में हम ये कह सकते हैं कि वे कंप्यूटर कोश हैं और डिजिटल डिक्शनरी, अंकीय कोश भी इसके लिए इस्तेमाल में लाया जाता है।
इलेक्ट्रॉनिक कोश के जो है रूप हमें दो तरह के मिलते हैं, अर्थात उनका जब हम उपयोग करना चाहें तो हमें दो प्रकार से ऐसे कोश मिलेंगे। एक है जिनमें पीडीएफ प्रारूप में जो है सामग्री उपलब्ध होती है और दूसरी है टंकित पाठ के रूप में। पीडीएफ सामग्री की जब बात करते हैं तो इसमें यह रहता है कि हर कोश का हर पृष्ठ जो है एक चित्र की भांति जो है उसमें होता है और सेकंडों में जो है वे सारे के सारे पृष्ठ खोल के आपके सामने रख सकता है। लेकिन कंप्यूटर में विशाल स्मृति होनी चाहिए, यानी मेमोरी होनी चाहिए और जगह भी होनी चाहिए, स्पेस होनी चाहिए, तभी इस प्रकार का कोश जो है सार्थक हो पाता है। और इसका एक अन्य जो नकारात्मक पक्ष कह सकते हैं वो ये होता है कि किसी भी आपने वांछित पृष्ठ पर पहुंचना हो तो उसमें आपको तुलनात्मक दृष्टि से देखें तो अधिक समय लग सकता है। जो सामग्री हमें टंकित पाठ के रूप में मिलती है वो एक दूसरा तरीका है। इसमें हम देखें तो कंप्यूटर की मेमोरी के संदर्भ में हम जो है ये कह सकते हैं कि इसमें कम स्थान जो है कंप्यूटर में घिरता है। वहीं एक ये भी लाभ भी रहता है कि हम सीधे ही वांछित शब्द तक जो है पहुंच पाते हैं। और हम इसके साथ ये भी कर सकते हैं कि शब्दों को हम सर्फिंग की तरह जो है वहाँ उसे एक्सेसिबल जो है हो जाता है, सीधे सर्फिंग वाला जो है शैली अपनाकर भी उसका उपयोग कर सकते हैं। इस तरह के कोश की एक ये उल्लेखनीय विशेषता भी रहती है कि इस कोश की प्रविष्टियाँ बनाते समय अगर शब्द के स्रोत आदि जानकारियों को अलग-अलग खानों में दर्ज कर दिया जाए तो संबंधित सूचना को खोजना और भी अधिक सरल हो जाता है। कंप्यूटर कोश के उपयोग के संदर्भ में इन रूपों को जानने के बाद अब हम बात करते हैं इलेक्ट्रॉनिक कोशों के प्रकार को लेकर। इलेक्ट्रॉनिक कोश हमें दो प्रकार से मिलते हैं, एक ऑफलाइन और दूसरा ऑनलाइन। ऑफलाइन को हम जो है कंप्यूटर कोश भी कह देते हैं। इस तरह के कोश का ये रहता है कि हमें इंटरनेट के बिना ही ये कोश कंप्यूटर पर उपलब्ध हो जाता है, पर यह तभी संभव है कि आपके पास कंप्यूटर हो। अगर आप कंप्यूटर का इस्तेमाल नहीं कर पा रहे हैं तो ऑफलाइन कोश भी आपको उपलब्ध नहीं हो पाएगा, आप उसका लाभ उठा नहीं पाएंगे। और एक अन्य पक्ष ये भी रहता है कि ऑफलाइन कोश को जब आप अपने कंप्यूटर पर देखें तो पहले उसको आप अपने कंप्यूटर या पीसी में संस्थापित करेंगे, इंस्टॉल करेंगे, तभी आप उसका उपयोग कर सकते हैं। इसको अगर हम परिभाषित करना चाहें तो हम ये कह सकते हैं कि कंप्यूटर में स्थित और उसके माध्यम से इस्तेमाल में लाया जाने वाला कोश ऑफलाइन कोश कहलाता है।
एक इसका ये भी पक्ष रहता है कि एक ही भाषा के एक शब्द के लिए सारे पर्याय हमें कंप्यूटर स्क्रीन पर एक साथ दिखाई देते हैं और दूसरी भाषा के प्रतिशब्द भी वह उपलब्ध करा सकता है। इसी प्रकार के कोश के लिए डेटाबेस के माध्यम से हम एक शब्द संचय भी बना सकते हैं। जैसे कि चर्चा की है, ऑफलाइन कंप्यूटर के लिए कंप्यूटर का होना ज़रूरी है, लेकिन आज हम ये देखते हैं कि मोबाइल फ़ोन पर भी इस तरह की सुविधा उपलब्ध हो रही है। मोबाइल फ़ोन पर भी हमें e-Kosh के रूप में शब्दकोश मिल रहे हैं और मुख्य बात ये रहती है कि इस छोटे से साधन उपकरण को तरह तरह की सुविधाओं से जैसे हम लेस हो रहे हैं, प्रौद्योगिकी उसमें लगातार मोबाइल में सुविधाएँ जोड़ती चली जा रही है, उसी का नतीजा ये है कि निकट भविष्य में हो सकता है कि मोबाइल जो है कंप्यूटर को ही स्थानापन्न कर दे उसका, और उसे हम ये कहेंगे कि कंप्यूटर को रिप्लेस कर दे। तो हम ये कह सकते हैं कि कंप्यूटर कोश का ही विस्तार जो है मोबाइल कोश के रूप में भी हमें मिलता है। मुख्य बात ये रहती है कि छोटे डिवाइस वाले इस प्रकार के इलेक्ट्रॉनिक कोशों की कीमत अपेक्षाकृत ज़्यादा होती है, लेकिन कुछ कोश जो है निःशुल्क रूप में भी उपलब्ध है। अब हम बात करते हैं ऑनलाइन कोशों को लेकर। ऑनलाइन का संदर्भ सूचना प्रौद्योगिकी, कंप्यूटर प्रौद्योगिकी और दूर संचार से है, यानी इन तीनों घटकों के मेल से ही ऑनलाइन सुविधा का लाभ हम उठा सकते हैं। ऑनलाइन सामान्य अर्थ में इसका अर्थ ये है कि कनेक्टिविटी, इंटरनेट की कनेक्टिविटी, और ये कनेक्टिविटी जब तक अगर आपके इंटरनेट सुविधा नहीं है, अर्थात आपके पास जो है टेलीफोन की सुविधा नहीं है और दूरसंचार प्रौद्योगिकी की सुलभता नहीं है, तो आप इसको ऑनलाइन जैसी संकल्पना को अपने पास जो है उसके लाभ नहीं उठा सकते हैं। इस तरह हम देखें तो ऑनलाइन कोश जो है ये मूलतः है तो कंप्यूटर कोश ही, लेकिन इनका उपयोग जो है कंप्यूटर और इंटरनेट के जरिए ही कनेक्ट होने के बाद कर सकते हैं। मोबाइल फ़ोन पर भी ऑनलाइन कोश की उपलब्धता की आज स्थिति बन चुकी है। ऑनलाइन कोशों की अगर हम उपयोगिता में दे, को देखें तो हमें वेबसाइट पर जाकर अपेक्षित शब्द को टाइप करने पर उसके अर्थ कंप्यूटर स्क्रीन पर तत्काल ही मिल जाते हैं। प्रयोक्ता को मुद्रित कोश रखने की आवश्यकता नहीं रहती है और ना ही कंप्यूटर कोश को कंप्यूटर में इंस्टॉल करना पड़ता है। प्रयोक्ता शब्दकोश के बिना भी शब्दों के अर्थ, वर्तनी, उसके प्रतिशब्द आदि जैसी जानकारियां जो है उसको आराम से सुलभ हो जाती हैं। हम ये भी देखते हैं ऑनलाइन कोशों के संदर्भ में कि कुछ में केवल शब्दों के अर्थ, कुछ में खोज की सुविधा यानी सर्च फीचर्स जो है होती हैं। कुछ कोशों में ये भी हो सकता है कि उत्क्रम अवलोकन अर्थात रिवर्स लुकअप हो।
और कुछ में अतिरिक्त भाषिक उपकरण यानी एडिशनल लैंग्वेज टूल्स भी उपलब्ध हो सकते हैं। और कुछ एक कोश जो हैं ऑनलाइन, उनमें वर्ब कंजुगेशन या व्याकरणिक संदर्भ और विमर्श मंच जैसी सुविधाएँ भी मिलती हैं। विमर्श मंच का अर्थ है डिस्कशन फोरम। डिस्कशन फोरम में व्यक्ति अपनी समस्या को इंटरनेट पर के ज़रिए वेबसाइट में सबके ध्यान लाने के लिए दर्ज कर सकता है। कहने का अर्थ ये है कि अपनी कोई भी समस्या है उसको जो कंप्यूटर इंटरनेट प्रयोक्ता है उनके समक्ष प्रस्तुत करने के लिए ये मंच है, जहाँ वह अपनी समस्या को रखेगा तो जो प्रयोक्ता वर्ग है अगर उन उन्हें उसकी समस्या का कोई समाधान सूझता होगा तो वो आपसे इंटरनेट के ज़रिए चर्चा करके उसका समाधान कर सकते हैं। इस चर्चा का ये फ़ायदा रहता है कि घर के नज़दीक ही नहीं, देश में ही नहीं, विदेशों में भी दुनिया के किसी भी कोने में कोई व्यक्ति बैठा हुआ है तो वो आपको समाधान सुझा सकता है। और हम देखें तो ऑनलाइन कोशों के संदर्भ में हमें वांछित शब्दों और उनके अर्थों को ढूंढना तुलनात्मक दृष्टि से ज़्यादा आसान होता है। वहीं ये भी है कि सहायक अनुप्रयोगों अर्थात एक्सिलरी एप्लीकेशंस के सं, की दृष्टि से भी देखें तो ऑनलाइन कोश जो है हमें वांछित शब्दों के अर्थों की जानकारी देने, उन्हें जानने, उनकी प्रति तैयार करने अर्थात कॉपी तैयार करने और फिर अपने कंप्यूटर पर अपेक्षित फाइल में उसे पेस्ट करने की स्थितियों को भी बना देता है। कहने का अर्थ यह है कि हम इन सहायक अनुप्रयोगों के जरिए ऑनलाइन कोश का और अधिक इस्तेमाल करने की स्थिति में हो जाते हैं। चूँकि ऑनलाइन कोशों में नित नए जो है नए नए शब्दों का समावेश होता रहता है, इसलिए ये स्वयं में ही अधुनातन अद्यतन बने रहते हैं। कुछ ऑनलाइन कोश फ्री या निःशुल्क उपलब्ध होते हैं, जबकि कुछ का जो है भुगतान करने के बाद हम उपयोग करने की स्थिति में आ पाते हैं। लेकिन ऑनलाइन कोश प्रयोग करने के लिए प्रयोक्ता को संबंधित ऑनलाइन कोश की वेबसाइट एड्रेस पर जाना जरूरी होता है। अब हम बात करते हैं इलेक्ट्रॉनिक कोश के प्रमुख लक्षण को लेकर। प्रमुख लक्षण यानी इलेक्ट्रॉनिक कोश में क्या-क्या उसकी करेक्टरिस्टिक्स हैं या उसकी क्या फीचर्स हैं। इलेक्ट्रॉनिक कोश की सबसे जो प्रमुख विशेषता वो ये है कि वो निरंतर अद्यतन बने रहने की संभावना से युक्त होते हैं।
उनमें अपडेटिंग लगातार होती रहती है। इसका नतीजा ये होता है कि आप बिल्कुल नए नए शब्द और उन शब्दों के पर्याय, उनका अर्थ वगैरह जानने की सुविधा से लाभान्वित हो जाते हैं। और इसके साथ ही हमें एक ये भी फ़ायदा रहता है कि हम अपेक्षित शब्दों पर जो है बिल्कुल तेज़ी से त्वरित प्राप्यता की जो हम ये कहते हैं संभावना बनती है, क्विक एक्सेसिबिलिटी की स्थिति हमारे लिए हो जाती है। वहीं अगर मुद्रित कोश में हम देखें तो हमें उसमें काफ़ी समय लग जाता है। और वहीं ये भी रहता है कि सूचनाओं की खोज जो है वो बहुत अच्छी बेहतर क्षमता से संपन्न हो पाती है, सर्चेबिलिटी की संभावना बहुत अच्छी रहती है। वहीं आकार की समय सीमा या सीमा विहीनता हम ये कह सकते हैं, उसमें अनलिमिटेड स्पेस आपको मिल रहा है और आपके कंप्यूटर पर कोई लोड भी नहीं पड़ रहा। यानी आपके कंप्यूटर में अगर कैपेसिटी नहीं है, स्पेस कम है, उसके बावजूद आप और इलेक्ट्रॉनिक कोश के जो है लाभ उठाने की स्थिति में हो सकते हैं। अब हम इनके महत्व के संदर्भ में देखें तो इलेक्ट्रॉनिक कोश जो है मुख्य तौर पे ये फ़ायदा रहता है कि भारी भरकम मुद्रित कोशों में पर्याय तलाशने की जहमत से बचने में सहायक होते हैं। यानी जो मुद्रित कोश हमें कहीं मिले, मुद्रित कोश में जब हम कोई शब्द तलाशने लगें तो उसमें शब्दों को खोजने में बहुत अधिक समय लग जाता है। उसके अलावा ये भी होता है कि अगर मुद्रित कोश जो है कई खंडों में है तो उन्हें रखने की भी जो है समस्या और उनमें शब्द ढूँढने की समस्या तो रहती ही है। वहीं शब्द की उत्पत्ति से लेकर उसके प्रथम उपयोग और इतिहास आदि पक्षों से हम देखें तो इलेक्ट्रॉनिक कोश जो है लिंक स्थापित कर देता है। इस लिंक के ज़रिए हमें शब्द की उत्पत्ति की जानकारी मिल सकती है, उस शब्द का सर्वप्रथम किस प्रकार और कहाँ उपयोग किया गया और उसका इतिहास क्या है, यानी ऐतिहासिक संदर्भ में भी हमें शब्दों की जानकारी मिल जाती है। और ये जानकारी क्या रहती है कि सर्फिंग करते हुए लिंक के ज़रिए संभव होता है। वहीं इलेक्ट्रॉनिक कोशों का एक ये भी लाभ रहता है कि हमें सिर्फ शब्दों के अर्थ आदि ही नहीं मिल रहे, उनके शब्द का उच्चारण क्या है, उसकी ध्वनि क्या है, वह वाक्य प्रयोग में कैसे आता है, किस तरह के वाक्यों के उदाहरण उपलब्ध हैं, ये जानकारी मिल रही है। वहीं साथ ही ये भी रहता है कि प्रविष्टि से संबंधित जो चित्र हैं या कोई चलचित्र या फिल्म आदि जो है वो भी उपलब्ध हो सकते हैं। सिर्फ लिंक का जो है उपयोग करने से आप ऑनलाइन कोश को या ऑफलाइन ऑनलाइन कोश जैसी सुविधा का जो है तुरंत लाभ ले सकते हैं। और अगर कंप्यूटर कोश में भी ऐसी सुविधा दी हुई है, लिंक दिया हुआ है, तो वहाँ से भी आप जो है एक फ़ायदे की स्थिति में पहुँच सकते हैं।
अब हम बात करते हैं मुद्रित और इलेक्ट्रॉनिक कोशों में अंतर को लेकर। अब तक जो चर्चा की है उसमें संकेत रूप में तो आपको पता चल ही चुका है कि मुद्रित कोश और इलेक्ट्रॉनिक कोश में क्या अंतर है और हम किस स्थिति में उसका कितना फ़ायदा उठा सकते हैं। फिर भी अगर हमें अंतर को कुछ रेखांकित करना हो कुछ मुख्य बिंदुओं के संदर्भ में, तो मुख्य बात ये रहती है कि मुद्रित कोश जहां हमें छपे हुए रूप में या मुद्रित रूप में उपलब्ध होते हैं, वहीं इलेक्ट्रॉनिक कोश जो है डिजिटल रूप में और डिजिटल रूप में भी मिलने के साथ ही ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरह से मिल सकते हैं। मुद्रित कोश जहां एक पुस्तक के रूप में भी हो सकते हैं और कई कई खंडों में भी आपको उपलब्ध होंगे, वहीं इलेक्ट्रॉनिक कोश जो है ऑफ ऑफलाइन या ऑफ ऑनलाइन रूप में मिल रहे हैं, सीडी के रूप में मिल रहे हैं या सॉफ्टवेयर के रूप में भी। तो जगह घेरने के भी संदर्भ में हम देखें तो ये तो बहुत कम जगह में ही आपको बहुत अधिक शब्दों का एक तरह से विशाल सागर जो है मिल सकता है। आकार को देखते हुए कोशकार कोश का को बनाते समय एक निश्चित पृष्ठ संख्या या शब्द संख्या तक ही अपने आप को सीमित रख के मुद्रित कोशों का निर्माण करता है। इस प्रक्रिया में वह अप्रचलित या अधिक उपयोग में न आने वाले शब्दों को कोश में स्थान नहीं भी देता। अंतर का एक ये भी मुख्य बिंदु है कि शब्दों में हम देखें तो जो अप्रचलित शब्द हैं या ज़्यादा प्रयोग में नहीं आ रहे हैं, उन शब्दों को मुद्रित कोशकार जो है जो है जो कोश का मुद्रण के, के जरिए तैयारी कर रहा है, वो इन इस तरह के शब्दों को छोड़ सकता है। पर इलेक्ट्रॉनिक कोशों में हमें समझ हम ये कह सकते हैं कि आकार की सीमा नहीं है, तो वहाँ पर ऐसी कोई भी स्थिति नहीं बनती। इसलिए कोशकार जो है स्वतंत्र होते हैं कि उसमें वो कितने ही क्यों ना शब्द भर लें, और चाहे वो प्रचलन में हो या ना हो, उन शब्दों को व्यवहार में लाने की स्थिति में हम सब आ जाते हैं। वहीं ये भी अंतर का एक मुख्य आधार रहता है कि प्रचलित, अप्रचलित और अधिक उपयोग में न आने वाले शब्दों को मुद्रित कोशों में शामिल न करने का परिणाम यह होता है कि वे शब्द धीरे-धीरे शब्दकोशों से लुप्त हो जाते हैं और भावी पीढ़ी जो है इस तरह के शब्दों से अनभिज्ञ बनी रहती है। स्वाभाविक है कि इलेक्ट्रॉनिक कोशों में ऐसी कोई स्थिति नहीं रहती है और हम जो है ऐसे शब्दों को भी अगली पीढ़ी के लिए बचाने रखने के लिए स्थिति में आ रहते हैं।
एक अंतर का बिंदु यह भी है कि मुद्रित कोशों में शब्दों की अर्थगत, व्याकरणिक और संदर्भगत सूचनाओं का सामान्य कथन के रूप में इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन इलेक्ट्रॉनिक कोशों में सूचनाएँ सूक्ष्म नियमों, विनियमों और अपवादों के रूप में भरी जाती हैं, शामिल की जाती हैं। अर्थ और पर्याय आदि के समावेश जो हैं आपको मुद्रित कोश में भी मिलेंगे, लेकिन उनकी उपयुक्तता, अनुपयुक्तता का जो अनु, उनका अनु, उपयुक्त रूप है या अनुपयुक्त रूप है उसका कोई संकेत आपको नहीं मिलेगा। लेकिन इलेक्ट्रॉनिक कोशों में हम देखते हैं कि अर्थ और पर्याय आदि के समावेश के साथ साथ इन दोनों संदर्भों में भी उन ऑन इलेक्ट्रॉनिक कोशों को समृद्ध किया जाता है। उदाहरण के लिए हम देखें, डेथ शब्द है। डेथ के लिए मृत्यु शब्द या देहांत, देहावसान जैसे शब्द भी मिलते हैं, लेकिन मनुष्य के संदर्भ में देहांत और देहावसान जैसे शब्दों का इस्तेमाल किया जा सकता है। तो वहाँ पर जमा का निशान लगा के मानव के संदर्भ में इलेक्ट्रॉनिक कोश को तकनीकी दृष्टि से तैयार किया जाता है, ताकि ये पता चल जाए कि मानव के संदर्भ में हम देहांत, देहावसान शब्द का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, अन्य जीवों के संदर्भ में हम मृत्यु शब्द का या मौत शब्द का ही इस्तेमाल करेंगे। मुद्रित कोशों में जहाँ शब्दों के सामान्य अर्थ शामिल होते हैं, लेकिन वाक्य संरचना, लक्षण जैसे पक्ष जो है ये एक तरह से शामिल नहीं किए जाते हैं, वो इग्नोर हो जाते हैं। पर इलेक्ट्रॉनिक कोशों में हम देखें तो शब्दों के सामान्य अर्थ के साथ साथ वाक्य संरचना, लक्षण भी जोड़े जाते हैं। इसका ये फ़ायदा रहता है कि कंप्यूटर को यह पता चल सके कि क्रियाओं के साथ कर्ता जमा को परसर्ग का प्रयोग किया जाता है। इसी तरह से शब्दों के जो युग्म की स्थिति बनती है कि जैसे दर्द के साथ जो है होना शब्द आएगा, चोट जो है लगना शब्द आएगा या बिजली का कड़कना आएगा, तो इस तरह के भी जो है संरचनात्मक स्तर पे देखें तो कंप्यूटर जो है या ऑनलाइन सुविधा जिसमें मिल रही है कोशों में, हमें ये फ़ायदेमंद स्थिति में पहुंचा देता है। सामान्य कोश यदि बहुभाषी हैं तो उनमें प्रति शब्दों के अर्थ संदर्भ जानना जो है बड़ा श्रम साध्य प्रयास करना होता है। इसके लिए कहने का अर्थ ये है कि मुद्रित कोशों में अगर बहुभाषिक कोश हैं तो उनमें शब्दों को ढूंढना और उस तरह के जो है कोश निर्माण की प्रक्रिया में भी इस तरह की व्यवस्था करना अपने आप में बहुत श्रम साध्य कार्य होता है। लेकिन इलेक्ट्रॉनिक कोशों के संदर्भ में हम देखते हैं कि बहुभाषिक होने के बावजूद प्रतिशब्दों के अर्थ संदर्भ को जानने में कोई भी हमें कठिनाई नहीं मिलती है।
वहीं कोश में हम देखते हैं कि प्रविष्टि शब्द और उससे जुड़ी ज़रूरी सूचनाओं को जल्दी जल्दी खोजना कठिन हो जाता है मुद्रित कोशों में, पर इलेक्ट्रॉनिक कोशों में ऐसी स्थिति नहीं बनती है और हम इस तरह की जो है सर्च करने को के कार्य को बड़ी जल्दी से निपटा लेते हैं। अंतर के आयामों में थोड़ा एक ये भी पक्ष है कि मुद्रित कोश में प्रविष्टि से संबंधित सूचनाओं जो है हमें सीमित रूप में उपलब्ध होती हैं। वहीं इलेक्ट्रॉनिक कोश में अतिरिक्त सूचनाओं का समावेश होने के कारण इलेक्ट्रॉनिक कोश और ख़ास तौर पे ऑनलाइन कोश जो है वो हमारे लिए अधिक सार्थक सिद्ध होते हैं, क्योंकि ऑनलाइन कोशों के ज़रिए हमें लिंक जैसी सुविधा भी मिल जाती है, जिससे हम सर्फिंग करते हुए और अधिक जानकारी जो है प्राप्त कर सकते हैं। मुद्रित कोश जो है केवल मुद्रित सामग्री से संपन्न होते हैं, अगर उनमें चित्र आदि भी शामिल किए हों, क्योंकि होता यह है कि कुछ एक कोश ऐसे हैं जो सचित्र कोश तैयार किए जाते हैं, तो वो भी एक सीमित आ, हम ये कह सकते हैं आकार में होंगे और चित्रों के जो, का जो समावेश भी होगा वो सीमित ही होगा। लेकिन ऐसे कोशों में हम जो है ध्वनि या चलचित्र जैसी जो है सुविधाओं उपलब्ध नहीं करा सकते हैं। एस इस तरह की सुविधाओं की दृष्टि से देखें तो हमें इलेक्ट्रॉनिक कोश जो है ज़्यादा सार्थक प्रतीत होते हैं, क्योंकि उसमें सिर्फ हमें चित्र ही नहीं, चित्रों के साथ ध्वनि, उच्चारण, वाक्य प्रयोगों जैसी तो सुविधा तो है ही, वहीं चलचित्र या फिल्म जैसी जो है वो भी सुविधा उपलब्ध हो सकती है। तो हम नतीजा ये रहता है कि कोश उपयोग करने का जो मुख्य उद्देश्य है, अर्थात जानकारी प्राप्त करना, हम सिर्फ जानकारी ही नहीं प्राप्त कर पाते हैं इलेक्ट्रॉनिक कोशों के ज़रिए, बल्कि अपेक्षा से अधिक जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। और हमें इस तरह की जानकारी से फ़ायदा ये रहता है कि हम और अधिक जो है ज्ञानवान होने की स्थिति में आ जाते हैं। अब थोड़ी बात करते हैं इन दोनों के अंतरों को लेकर संशोधन परिवर्तन के संदर्भ में भी। मुद्रित कोश तैयार करना, निर्माण की प्रक्रिया जो है उसकी बहुत ही थकाऊ, लंबी समय लेने वाली, श्रम साध्य है और इसमें कई कई वर्ष तक भी है समय लग जाता है। और इस वजह से होता यह है कि मुद्रित कोश जब एक बार तैयार कर लिए जाएं तो उनका संशोधन परिवर्धन भी जो है काफ़ी लंबे समय के बाद ही कोशकार करने की हिम्मत करता है। पर इलेक्ट्रॉनिक कोशों में हम देखें तो निरंतर जो है वो उनमें अपडेशन होता रहता है, अद्यतन बने रहते हैं। इस वजह से ये हमारे सामने एक तरह से परिवर्धित, संशोधित और अद्यतन रूप में उपलब्ध होते हैं।
मुद्रित कोशों का एक ये भी सीमा रहती है कि ये द्विभाषिक, त्रिभाषिक आदि एक हद तक ही संभव है, हो पाएंगे। लेकिन इलेक्ट्रॉनिक कोशों में जो है हम द्विभाषिक या त्रिभाषिक नहीं, बहुभाषिक कंप्यूटर कोश या ऑनलाइन कोश जैसी सुविधाओं से संपन्न भी हो सकते हैं। यानी हमारे सामने भाषाओं की जो संख्या को लेकर कोई समस्या नहीं रहती। सिर्फ इस संदर्भ में तकनीकी दृष्टि से और कंप्यूटर कोश को तैयार करने के लिए मेहनत करने की आवश्यकता होती है। वहीं अंतर का एक आयाम ये भी है कि मुद्रित कोश के प्रयोक्ता को कोश देखने की कला आनी चाहिए, यानी कोश में जो वर्णक्रम क्या है उस तरह की जो है सुविधाओं, मतलब वो जानकारी कम इसके कम कोश के प्रयोक्ता को होनी चाहिए। पर इलेक्ट्रॉनिक कोश का उपयोग करने वाले को उस वर्णक्रम आदि की जानकारी की कोई इतनी आवश्यकता नहीं रहती। उसके स्थान पर उसके लिए ये ज़रूरी होता है कि उसे कंप्यूटर चलाना आता हो, इंटरनेट का वो प्रयोग कर सके, तभी ऑनलाइन सुविधा का जो है लाभ उठा सकता है और कंप्यूटर कोश का जो यानी ऑफलाइन कोश का वो तभी इस्तेमाल कर पाएगा जब उसे कंप्यूटर प्रौद्योगिकी को उसे चलाने की पूरी जानकारी हो। हम ये कह सकते हैं कि विशेष बात ये भी रहती है कि मुद्रित कोश से इलेक्ट्रॉनिक कोश की ये जो भिन्नता के जो आयामों पर हमने चर्चा की है, ये सभी जो है ऑफलाइन यानी कंप्यूटर कोश के साथ साथ ऑनलाइन कोश पर भी समान रूप से लागू होते हैं। अब हम बात करते हैं कंप्यूटर में शब्द सूचियों में शामिल की जाने वाली जानकारियों को लेकर। ये थोड़ा तकनीकी पक्ष है कि कंप्यूटर कोश या ऑनलाइन कोश तैयार करते समय किस तरह की जानकारियां शामिल की हुई होती हैं। तो हम देखें, सबसे पहले हमें शब्द संरचना संबंधी जानकारी से संपन्न करना होता है कंप्यूटर को या सॉफ्टवेयर के रूप में जब हम कोश तैयार कर रहे हैं या ऑनलाइन के तैयार करने के दृष्टि से देखें तब भी जो है, जब शब्द की संरचना की जानकारी कहते हैं तो इसके अंतर्गत शब्द की संज्ञा, विशेषण, क्रिया विशेषण, क्रिया आदि जो संरचनात्मक कोटियों हैं उनका समावेश किया जाता है और साथ ही शब्द विशेष की आंतरिक रचना संबंधी नियमों का सूत्रबद्ध वर्णन भी किया जाता है। इन जानकारियों को कंप्यूटर के फार्मूला के अनुसार जो है सूत्रबद्ध करना भी अपेक्षित होता है, तभी शब्द संरचना की जानकारी जो है समुचित तरीके से उपलब्ध हो पाती है, व्यवस्थित हो पाती है। ऐसे ही अर्थ के संबंध में भी कंप्यूटर को जानकारी देनी होती है। ये जानकारी देते समय वाक्य में शब्दों के प्रयोग की उपयुक्तता या अनुपयुक्तता का संकेत देना होता है, क्योंकि संरचना, संदर्भ, स्थिति, परिस्थिति आदि के बदलने पर अर्थ में भी बदलाव आ जाता है। उदाहरण के तौर पे हम देखें, अंग्रेजी का कम शब्द सी ओ एम ई है। कम शब्द का जो अर्थ हम देखें तो वो है आना, पहुंचना, पधारना आदि। लेकिन किसी भी व्यक्ति या पशु पक्षी का किसी का भी आना तो हो सकता है, पर पधारना जो है पशु पक्षी किसी जीव जंतु का नहीं है। पधारना सिर्फ व्यक्ति के संदर्भ में ही आ सकता है। ऐसे ही हमने पहले डेथ शब्द की चर्चा की थी। एक अन्य शब्द है अथॉरिटी। अथॉरिटी शब्द जो है, ये शब्द हमें प्राधिकार के रूप में भी मिलता है, प्राधिकारी यानी व्यक्ति के संदर्भ में भी और संस्था के संदर्भ में जो है प्राधिकरण के रूप में भी मिलता है। तो कंप्यूटर में अर्थ संबंधी जानकारी देते समय जहां अथॉरिटी के लिए प्राधिकारी लिखेंगे तो वहां मा, मानव जो है ये भी जोड़ना पड़ेगा लक्षण के रूप में, और प्राधिकरण शब्द के साथ हमें संस्था शब्द का भी इस्तेमाल जो है उसको समझाने के लिए करना होगा कि संस्था के संदर्भ में अथॉरिटी शब्द का अर्थ जो है प्राधिकरण है। ऐसे ही कंप्यूटर में हमें वाक्य विन्यास संबंधी जानकारी को भी शामिल करना होता है। कंप्यूटर को अकर्मक, सकर्मक, द्विकर्मक आदि वाक्य संरचना की जानकारी की ज़्यादा ज़रूरत होती है। वाक्य की रचना और प्रकार को नियंत्रित करने वाला शब्द कौन सा है, ये भी जानकारी देनी होती है। कौन सी क्रिया के साथ वाक्य संरचना संबंधी कौन सा लक्षण प्रयुक्त होगा, वाक्य में कौन सी क्रिया में किस प्रकार के कर्म, कर्ता या पात्रों की अपेक्षा रहती है, इस तरह की जो है जानकारी भी शामिल करनी होती है। तो ये सब जो है जानकारियाँ वाक्य विन्यास संबंधी जानकारियाँ हैं। जब इन्हें कंप्यूटर की शब्द सूचियों में डाल दिया जाता है तो मशीनी अनुवाद जैसी जो है ऑनलाइन कंप्यूटर या ऑफलाइन कंप्यूटर के ज़रिए जो है मदद लेने की स्थिति में हूँ तो वहाँ पर ये जानकारियाँ हमें सार्थक तरीके से हमारे सामने आती हैं। अब अगर हम उदाहरण के तौर पे ही देखें वाक्य विन्यास के संबंध में, तो चौंकना क्रिया के साथ जो है अकर्मक वाक्य और चेतन कर्म की आकांक्षा रहती है। जैसे अखिलेश चौंका, वहीं कहना क्रिया अपने से पहले जो है से परसर्ग की जो है उसमें आवश्यकता होती है, उसके बिना जो है वाक्य विन्यास संभव नहीं होगा। जैसे पिता ने पुत्र से कहा, तो इस वाक्य में आप देख रहे हैं से परसर्ग है। अगर कंप्यूटर को वाक्य विन्यास के संबंधी ऐसी जानकारियां ना दी जाएं तो कंप्यूटर आ, मशीनी अनुवाद जो है समुचित तरीके से करने की स्थिति में नहीं आता है। जहां हम शब्द सूचियां तैयार करते समय शब्दों की, अर्थ की और वाक्य विन्यास की जानकारी देती हैं, वहीं हमें उसके संदर्भ या व्यवहारिक ज्ञान के जो है जानकारी को भी शामिल करना जरूरी होता है। व्यवहारिक ज्ञान भी देना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि भाषा सिर्फ आ, हम ये नहीं कह सकते कि वो अभिव्यक्ति का माध्यम ही है, उसमें अभिव्यक्ति के साथ साथ जो है संस्कृति का भी पता चलता है। संस्कृति को जो है साथ में उसके तत्वों को लिए हुए होती है और ये तत्व जो है हमें तभी संभव आ पा समझ में आ पाते हैं जब उनका जो है व्यवहारिक संदर्भ हम जाने या उसका व्यवहारिक ज्ञान जो है हमें हो। व्यवहारिक ज्ञान के उदाहरण के तौर पे हम देखते हैं कि कैबिनेट शब्द ही है। कैबिनेट शब्द जो है जहाँ मंत्रिमंडल के अर्थ में भी प्रयुक्त हो रहा है, वहीं जो है पे, पेटिका के संदर्भ में भी या अलमारी के संदर्भ में भी प्रयुक्त हो रहा है। तो ये एक व्यवहारिक ज्ञान है। ऐसे ही अगर हम ये देखते हैं कि ये कहा जाए कि कोई क ख ग जो है गधा है, तो गधा शब्द जो है डोंकी जैसे जो है जंतु के संदर्भ में प्रयोग नहीं हुआ, उसका ये अभिप्राय है कि क व्यक्ति जो है वो मूर्ख है, उसको कुछ समझ नहीं है। और हम उदाहरण देखें, एक शब्द है अंग्रेजी का ईशु। ईशु शब्द के भी आपको अगर व्यवहारिक ज्ञान नहीं है या उसका संदर्भगत ज्ञान का बोध नहीं है तो उसका प्रतिशब्द चुनने में, समझने में आपको दिक्कत आ सकती है। तो कंप्यूटर इस तरह की दिक्कतों का सामना करने में हमारे लिए तभी सहायक होगा जब हम उसमें व्यवहारिक ज्ञान की जानकारी भी दें। तो इशू शब्द के ही अगर हम देखें तो हमें प्रशासन में जैसे निर्गम या जारी करना, भेजना या देना जैसे शब्द मिलते हैं, वहीं संतान के संदर्भ में भी इस शब्द का इस्तेमाल किया जाता है। और विधि के संदर्भ में देखें तो मुद्दा है, और मीडिया में यानी जनसंचार माध्यमों में हम देखते हैं तो ईशु शब्द जो है अंक का द्योतक है। अब हम बात करते हैं इलेक्ट्रॉनिक कोश की उपयोगिता के क्षेत्रों को लेकर। इलेक्ट्रॉनिक कोश की उपयोगिता के क्षेत्र जो है कई हैं। जैसे उदाहरण के तौर पे हम देखें कि शब्दावली निर्माण प्रक्रिया की दृष्टि से इलेक्ट्रॉनिक कोश जो है की विशेष उपयोगिता है। इसमें हमें नई शब्दावली को संग्रहित करने, उन्हें संशोधित, परिवर्धित या संपादित करने की सुविधा मिल जाती है और इस तरह हम संशोधन परिवर्धन के ज़रिए उसे अद्यतन कर देते हैं। और स्वाभाविक है कि ऐसी स्थिति में जो है इलेक्ट्रॉनिक कोश मुद्रित कोश की तुलना में अधिक उपयोगी भी सिद्ध होते हैं और समय की भी इससे बचत होती है। वहीं शब्द संसाधन के स्तर पर भी देखें तो हमारे लिए इलेक्ट्रॉनिक कोशों की जो है विशेष महत्वता है। उसका कारण ये है कि जब हम डाटा एंट्री कर रहे हों या टाइपिंग कहिएगा कंप्यूटर पर कर रहे हों तो कंप्यूटर में स्वतः संशोधन की सुविधा होती है, ऑटो करेक्शन की। अगर वर्तनी संबंधी कोई गलती है तो कंप्यूटर कोश की सहायता से कंप्यूटर अपने आप ही उन जो है शब्दों की वर्तनी को ठीक कर देता है, सिर्फ वो आपको संकेत के तौर पे बताएगा। और कुछ एक तो ऐसे शब्द होते हैं जिसमें संकेत की भी आवश्यकता नहीं होती है, वो स्वतः ही कर देता है। ऐसे ही लेखकों, पत्रकारों आदि के संदर्भ में भी देखें तो इलेक्ट्रॉनिक कोश जो है विशेष उपयोगी होते हैं। उसका मूल कारण ये है कि मस्तिष्क में कोई आशय तो इनके स्पष्ट हो सकता है, लेकिन होता यह है कि उसको अभिव्यक्त करने के स्तर पे लेखक या पत्रकार जो है जब जूझते हैं तो उन्हें कोई जो है सम, समतुल्य शब्द या वैसा बराबर की चोट करने वाला शब्द नहीं मिल पाता है। और अगर उससे हम सामान्य कोश में देखने में लगे, यानी लेखक या पत्रकार आदि उस अभिव्यक्ति के लिए कोई शब्द ढूँढने की कोशिश करें मुद्रित कोश में, तो उसे बहुत समय लग सकता है और ये भी हो सकता है कि इतने प्रयास के बावजूद उसे सार्थक शब्द ना मिले। पर इलेक्ट्रॉनिक कोश जो है ऐसे में तुरंत सुविधा से संपन्न हो जाते हैं और उसके सहायक सिद्ध होते हैं। और मुख्य बात यह भी रहती है कि एक शब्द के अगर कई विकल्प उपलब्ध करा रहा है कंप्यूटर, अपनी इच्छा से जो है लेखक, पत्रकार आदि जो है शब्द को चुन के शब्दों की जो है पुनरावृत्ति या दोहराव से बचने की स्थिति में भी आ जाते हैं। और इससे नतीजा ये होता है कि उनके लेखन में जो है सृजनात्मक जो है पक्ष वो जुड़ जाता है, क्रिएटिविटी का जो है आभास स्पष्ट रूप से हो जाता है और नतीजा ये रहता है कि उनका लेखन कौशल हमारे सामने निखर के हमारे आता है। वहीं ये भी फ़ायदा रहता है कि वर्तनी की कोई अशुद्धियाँ हैं तो उनको दूर करना भी संभव हो जाता है। शब्द विशेष का अर्थ, उससे संबंधित अवधारणाएँ, पर्याय और विशिष्ट प्रयोग यानी यूजेजेस का भी इन लोगों को जल्दी पता चल जाता है।
लेखकों, पत्रकारों आदि के संदर्भ में इलेक्ट्रॉनिक कोशों का तो ये महत्व है ही, वहीं पाठक के संदर्भ में भी इनका विशेष महत्व है। पाठक को इनकी सहायता से यह जानकारी प्राप्त हो सकती है कि लेखक ने किस निहित अर्थ को अभिव्यक्त करना चाहा है। अर्थ प्राप्ति के स्तर पर देखें तो पाठक को किसी भी तरह का कोई संशय नहीं रह जाता। शब्द, इलेक्ट्रॉनिक शब्दकोश में जब वो शब्द विशेष को देख लेता है तो उसे संतुष्टि प्राप्त हो जाती है, समझ आ जाता है कि किस अर्थ में, किस अर्थ संदर्भ में शब्द विशेष का प्रयोग किया गया है। ये जहाँ हमें पाठक या लेखक के संदर्भ में इलेक्ट्रॉनिक कोशों की उपयोगिता है, वहीं मानव अनुवादक के संदर्भ में भी देखें तो कंप्यूटर कोश जो है, ऑनलाइन कोश, ये उपयोगी सिद्ध होते हैं। मानव अनुवादक यानी अनुवादक के रूप में मनुष्य, मनुष्य जब अनुवाद स्वयं कर रहा है तो ऑनलाइन कोश और या ऑफलाइन कोश जो है उसके लिए मुद्रित कोशों का काम करते हैं। और उसका ये फ़ायदा रहता है कि उसमें आकार में जो है, जो बड़े-बड़े शब्दकोशों को रखने की आवश्यकता नहीं होती, सिर्फ इन कोशों को कंप्यूटर पर देखेगा और उसका इस्तेमाल कर लेगा। उसका मूल कारण यह है कि अनुवाद करते समय अनुवादक को सिर्फ सामान्य कोशों की ही आवश्यकता नहीं पड़ती है, उसे पारिभाषिक कोश आदि विभिन्न प्रकार के कोशों की आवश्यकता पड़ती है और अलग-अलग तरह के कोशों को रखने और उनमें शब्दों को ढूँढने में उसे काफ़ी समय लग सकता है, जबकि इलेक्ट्रॉनिक कोश जो हैं वे समय को बचाते हैं और वो अनुवादक जो है इस काम को बड़ी शीघ्रता से संपन्न कर लेता है। जहाँ व्यक्ति के रूप में वो इलेक्ट्रॉनिक कोश उसके सहायक उपकरण हो रहे हैं, वैसे ही हम ये कहें कंप्यूटर अनुवाद के संदर्भ में यानी कंप्यूटर असिस्टेड ट्रांसलेशन के संदर्भ में machine assisted human translation MAHT, इसमें भी इलेक्ट्रॉनिक कोश विशेष रूप से उपयोगी सिद्ध होते हैं। <clears throat> वहीं मशीनी अनुवाद की जो प्रक्रिया है, अर्थात कंप्यूटर द्वारा अपने आप मशीनी अनुवाद कर देना, इसमें भी कंप्यूटर कोश और इलेक्ट्रॉनिक कोश जो है मददगार रहते हैं। हम तो ये कह सकते हैं कि मशीनी अनुवाद की अवधारणा जो है इलेक्ट्रॉनिक कोशों के बिना संभव ही नहीं है। जब तक शब्दों का संचयन नहीं होगा यानी लेक्सिकन नहीं होगा तो कंप्यूटर कोश जो है नहीं तैयार होंगे। तो नतीजा ये होगा कि मशीनी ट्रांसलेशन सॉफ्टवेयर आदि जो है वो काम नहीं कर पाएँगे, क्योंकि मशीन तो तभी काम करेगी जब उसे ये पता हो कि कम जो है भाषा के शब्दों का जो है प्रतिशब्द दूसरी भाषा में वो उसके समतुल्य कौन से शब्द हैं या वाक्य विन्यास आदि की जानकारी ना दी हो, उसका व्यवहारिक ज्ञान जैसे पक्ष शामिल ना किए गए हों और अर्थ का जो है व्यापक संदर्भ में चर्चा ना की गई हो, तो कंप्यूटर अनुवाद जो है अपने आप नहीं संभव है। कंप्यूटर अनुवाद की जब हम बात करते हैं तो ये फुल्ली ऑटोमेटिक मशीन ट्रांसलेशन और सेमी ऑटोमेटिक मशीन ट्रांसलेशन जैसी अवधारणाओं का भी द्योतक है। फुल्ली ऑटोमेटिक मशीन ट्रांसलेशन का अर्थ है कि कंप्यूटर स्वतः ही पूरा का पूरा अनुवाद कर दे। हालांकि इस क्षेत्र में जितने काम हुए हैं उससे ये नतीजा निकल के आया है कि FAMT यानी पूर्णतः अनुवाद जो है मशीन के द्वारा संभव नहीं है। इसलिए SAMT यानी semi automatic machine translation system जो है ये तैयार किए जा रहे हैं और इनमें ये प्रभावी तरीके से तभी सार्थक सिद्ध हो पा रहे हैं जब e-Kosh जो है बहुत अच्छी तरीके से तैयार किए हुए हों। जब कोशों के रूप में भाषा के सभी पक्षों को शामिल किया होगा तो वैसा ही सार्थक अनुवाद की हम कंप्यूटर के जरिए अपेक्षा कर सकते हैं। अंत में हम ये कहेंगे कि इलेक्ट्रॉनिक कोशों की उपयोगिता की जब बात करते हैं तो बहुभाषिक अनुवाद की दृष्टि से भी इस प्रकार के कोश जो हैं सार्थक सिद्ध होते हैं। ये उपयोगिता के विभिन्न क्षेत्रों को जो है सूचीबद्ध किया हुआ है आपके सामने। अब हम बात करते हैं Hindi ऑनलाइन कोशों को लेकर। Hindi ऑनलाइन कोश जो है इसमें वर्तमान परिदृश्य क्या है, इस पर जब हम जाते हैं तो हमें ये देखना होगा कि Hindi में स्थिति क्या है और अभी संभावनाएं क्या हैं। वास्तविकता यह है कि इंटरनेट जो है विभिन्न भाषाओं के अनेक ऑनलाइन कोशों का संग्रह है, किंतु यह भी सच्चाई है कि सभी भाषाओं में ऑनलाइन कोशों की उपलब्धता की स्थिति एक जैसी नहीं है। ऑनलाइन कोशों के संदर्भ में कुछ भाषाएं तो आरंभिक अवस्था में हैं और कई भाषाएं बहुत आगे बढ़ चुकी हैं। अंग्रेजी में सैकड़ों ऑनलाइन कोश उपलब्ध हैं, लेकिन Hindi में इनकी संख्या बहुत अधिक नहीं है। माना जाता है कि ऑनलाइन कोशों की सबसे बड़ी वेबसाइट जो है www.yourdictionary.com है। इस वेबसाइट में दुनिया भर की भाषाओं के सैकड़ों ऑनलाइन कोश उपलब्ध हैं, यानी यह वेबसाइट सैकड़ों भाषाओं के ऑनलाइन कोशों का महाकोश है। इस वेबसाइट में Hindi के भी कुछ ऑनलाइन कोश उपलब्ध हैं।
वैसे आज से कुछ वर्षों पूर्व तक यह स्थिति थी कि Hindi भाषा में ऑनलाइन शब्दकोश उपलब्ध ही नहीं थे और अगर थे भी तो बहुत कम। लेकिन अब स्थितियाँ तेज़ी से बदल रही हैं और हमारे पास बेहतर विकल्प उपलब्ध हो रहे हैं। जहाँ हम हमारे सामने बेहतर विकल्प उपलब्ध हो रहे हैं, वहीं हम इस सत्य को भी नकार नहीं सकते कि Hindi में सामान्यतः फॉन्ट और कुंजी पटल की समस्या भी बनी हुई है, जिसकी वजह से सार्थक प्रयास जो है अभी वैसे नहीं हो पा रहे हैं और उतने व्यापक पैमाने पर नहीं हो पा रहे हैं। यदि हम इन समस्याओं से निजात पा लेंगे तो हमारे भी ऑनलाइन कोश Hindi के बहुत अधिक उपलब्ध हो सकते हैं। वस्तुतः विश्व की अन्य विकसित भाषाओं की तुलना में Hindi ऑनलाइन कोश के मामले में अभी पिछड़ी हुई है। पारिभाषिक शब्दावली से संबंधित ऑनलाइन कोशों का तो लगभग अभाव सा ही है। सच्चाई यह है कि ऑनलाइन कोशों में बहुत अधिक, बहुत जल्दी और बहुत सारा काम करने की ज़रूरत है। वैसे Hindi में ऑनलाइन कोशों के विकास और उन्हें अद्यतन करने संबंधी कार्य विभिन्न स्तरों पर चल रहा है, इसलिए ऑनलाइन कोशों में निरंतर अभिवृद्धि हो रही है। पहले से उपलब्ध ऑनलाइन कोशों का निरंतर अद्यतनीकरण हो रहा है और उनमें संशोधन परिवर्धन हो रहा है। अब मैं आपकी जानकारी के लिए Hindi के कुछ ऑनलाइन कोशों की प्रमुख वेबसाइट हैं, उनका उल्लेख करना चाहूँगा। आप उदाहरण के तौर पे स्क्रीन पे देख रहे हैं, पहली है Hindi डिक्शनरी डॉट नेट, ऐसे ही है W W W dot Shabdkosh dot com और है W W W C F I L T dot I I T B dot A C dot in dictionary. ये यूनिवर्सल वर्ल्ड Hindi लेक्सिकन है। और ऐसे ही इसी वेबसाइट में आगे वर्ड नेट में जाएंगे तो Hindi शब्दकोश वर्ड नेट भी आपको उपलब्ध होगा। और एक ऑनलाइन कोश है वर्ड एनीवेयर डॉट कॉम। वहीं ऑनलाइन शब्दकोश digital dictionary of South Asia जो है ये भी हमारे सामने उपलब्ध है और dic dot Hind Khoj dot com जैसी वेबसाइट भी ऑनलाइन उपलब्ध है। वहीं Google dot com translate dictionary जो है ये भी हमें इसकी सुविधा उपलब्ध है। अंग्रेज़ी Hindi जैसे संदर्भ में हम ऑनलाइन कोशों का उपयोग कर सकते हैं। और विकी डिक्शनरी डॉट ओ आर जी ये भी वेबसाइट है जिसका हम उपयोग कर सकते हैं।
अब इन कोशों के ऑनलाइन को जो वेबसाइट है, इनमें से कुछ के संदर्भ में बात थोड़ी सी संक्षेप में करना चाहेंगे। सबसे पहले जो है शब्दकोश डॉट कॉम को लेकर मैं संकेत के रूप में कुछ चर्चा करना चाहूँगा। इस कोश पर जो है वर्ष 2003 में काम शुरू हुआ था। इसमें अंग्रेज़ी Hindi और Hindi अंग्रेज़ी दोनों भाषाओं के जो है शब्द दिए हुए हैं। ये शब्द जो है कई हजार संख्या में हैं। अंग्रेज़ी Hindi और Hindi अंग्रेज़ी दोनों ही कोशों में बाईं तरफ अंग्रेज़ी शब्द आता है और दाईं तरफ Hindi शब्द, यानी सारे शब्द अंग्रेज़ी के वर्णक्रम के अनुसार रखे हुए हैं, परंतु इससे हमें कोई असुविधा नहीं होती है। इस ऑनलाइन कोश की विशेषता ये है कि मुख्य शब्द को टाइप करने पर कोश में शामिल उस शब्द के सारे अर्थ और प्रयोग तो सामने आ ही जाते हैं। उसके अलावा जो है हम ये देखते हैं कि जिस किसी शब्द में कोई अमुक धातु है उसके जितने शब्द हैं वो भी सामने आ जाएंगे। उदाहरण के लिए कल्पना शब्द का जो अंग्रेजी में अर्थ ढूंढने लगेंगे तो आपको इस शब्द के 60 अर्थ मिलेंगे। ऑनलाइन शब्दकोश जो है ये वाला, इसका ये लाभ है कि वह किसी भी एक शब्द के सारे अर्थों और प्रयोगों को एक साथ ला के दिखा देता है। इससे अनुवादक को बहुत मदद मिलती है और भाषा प्रयोक्ता को भी बहुत सहायक ये सिद्ध होता है। वस्तुतः इस कोश के जांचे हुए शब्दों की संख्या अभी बहुत अधिक नहीं है। ये इसका थोड़ा हम ये कह सकते हैं कि नकारात्मक पक्ष है। केवल सात आठ हज़ार शब्द हैं जिनको जांच की जांच की जा चुकी है। ऐसे ही कुछ हमें उसमें पर्यायों को लेकर भी हम ये कह सकते हैं कि दिक्कत जो सामने आती है, जैसे न्यूरोलॉजी शब्द ही देखें तो वहाँ पर नस विज्ञान या शिरा वर्णन आदि जो है शब्द मिलेंगे, जबकि वास्तविकता ये है कि न्यूरोलॉजी के लिए जो है तंत्रिका विज्ञान शब्द है। आ, मैंने अभी पहले ही आपको संकेत किया था कि ये निरंतर अब जो है संशोधित परिवर्तित होते रहते हैं, तो हो सकता है कि अब तक जो है इसमें परिवर्तन किया जा चुका हो। आ, हम इस ऐसी ही संभावना रख सकते हैं। अब मैं बात करूंगा हिंदखोज डॉट कॉम को लेकर। इसमें जो है लगभग हम ये कह सकते हैं कि बत्तीस हज़ार शब्दों को शामिल किया हुआ है। यह भी द्विभाषी ऑनलाइन शब्दकोश है। इसमें ध्वनि समूह की समानता के आधार पर हमारे सामने शब्द आते हैं जिनका आपस में कोई अर्थपरक संबंध जो है नहीं होता है।
और हम ये कह सकते हैं कि इसमें इस शब्दों को पूर्ण या आंशिक ध्वन्यात्मक समानता ही शब्दों का संयोजन का आधार है। लेकिन इसका जो दूसरा पक्ष है वो ये है कि ऐसे भी शब्द आपके सामने आ जाएंगे जिनकी आपको जो है उसकी कोई प्रासंगिकता नहीं है, उसकी रेलिवेंस नहीं है और उनका आपस में कोई अर्थपरक जो है संबंध भी नहीं है। और एक अन्य पक्ष ये भी है कि इस कोश में शब्दों के प्रयोग के लगभग सभी उदाहरण अंग्रेजी के हैं, यानी इनमें Hindi शब्दों को हम ये कह सकते हैं कि वो कम है। हम ये, ये है कि ये एक तरह के प्रायोगिक अवस्था में है और अभी जो है पूरा आ, बहुत अच्छे जो है इसके परिणाम हमारे सामने नहीं निकले हैं। एक अन्य कोश जो है आईआईटी बी का जो है ऑनलाइन ये भी उपलब्ध है। यह कोश आईआईटी बम्बई के भारतीय भाषा प्रौद्योगिकी केंद्र के प्रोफेसर पुष्पक भट्टाचार्य के नेतृत्व में तैयार किया गया था और इसमें लगभग तेरह हजार शब्दों का समावेश है। इसमें शब्दों के व्याकरणिक लक्षणों, रूप रचना तथा अर्थपरक लक्षणों को भी शामिल किया हुआ है। यह शब्दकोश भी वर्डनेट सॉफ्टवेयर पर आधारित है। इसके अलावा हम गूगल ट्रांसलेट की भी बात कर चुके हैं। गूगल ट्रांसलेट पर भी इस तरह की सुविधाएं उपलब्ध हैं। और भी आ, हम ये कह सकते हैं कि Hindi ऑनलाइन कोश उपलब्ध होंगे, लेकिन आप इसे मेरी सीमा कह सकते हैं या इस कार्यक्रम में समय की सीमा कह सकते हैं कि हम और अधिक इस संबंध में आपको जानकारी नहीं दे पा रहे हैं। आ, वैसे तो सुविधा इंटरनेट की ये है कि आप लिंक करते हुए सर्फिंग के ज़रिए जो है कितनी ही आप वेबसाइट्स को में जा सकते हैं, विज़िट कर सकते हैं। तो अगर आप स्वयं भी कंप्यूटर का उपयोग करते हुए, इंटरनेट का उपयोग करते हुए ऑनलाइन कोशों को देखेंगे तो आपकी जो है जानकारी और अधिक बढ़ सकती है। आज की हमने पूरी इस चर्चा में, अब मैं इनके साथ ही अपने जो है व्याख्यान को समाप्त करते हुए कहता हूँ कि आज हमने जिन पक्षों को लेकर बातचीत की है वो ऑनलाइन कोश के संदर्भ में ही है। मुख्य बात यह है कि ऑनलाइन कोश और ऑफलाइन ये दोनों ही e-Kosh हैं और इनके हमने लक्षणों, उपयोगिता आदि की चर्चा की है। अब मैं थोड़ा आपको ये संकेत के तौर पे e-Kosh से संबंधित कुछ पत्रिकाओं की जो है बताना चाहता हूँ। इसमें आप केंद्रीय Hindi संस्थान की गवेषणा या फिर केंद्रीय Hindi निदेशालय की भाषा पत्रिका और भारतीय अनुवाद परिषद के कोश विषयांक को विशेष तौर पे संदर्भ के लिए देख सकते हैं।
सर बहुत बहुत शुक्रिया। और इसी के साथ दोस्तों, जैसे हमने चर्चा की आज, सर ने आप हमें बताया इलेक्ट्रॉनिक कोश के बारे में और इतने सारे स्रोत जो हमारे साथ शेयर किए हैं सर, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
जी
तो इसी के साथ हम आपसे इजाज़त लेंगे दोस्तों, नमस्कार।
नमस्कार।